हाय एवरीवन, तो आज हम true Engineer की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं image representation and image description के बारे में। यस, एंड ये एक इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। यहाँ से जितनी बातें करेंगे वो थोड़ी अब फर्स्ट यूनिट से आगे की बात होगी, तो मतलब थोड़ा सा आपको नॉलेज हो गया होगा, मैं होप यही कर रहा हूँ, तभी आपको ही समझ में आने वाला है। वैसे हम बहुत ही सिंपल डेफिनेशन देखेंगे एंड बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट आज के टाइम पे प्रैक्टिकल में रियल लाइफ में जो एप्लीकेशंस होते हैं जस्ट लाइक आपके वो सारे एप्लीकेशंस भी हम यहाँ पे देखेंगे कि किस तरीके से इमेज डिस्क्रिप्शन से क्या हो रहा है एंड इमेज रिप्रेजेंटेशन से क्या हो रहा है। ठीक है, तो without any wasting of time चलते हैं, सबसे पहले इमेज रिप्रेजेंटेशन समझते हैं। So image representation refers to the various ways in which image can be stored, processed and analysed in the computer system. So अगर इमेज हम स्टोर कर रहे हैं, प्रोसेस कर रहे हैं और उसमें एनालाइज कर रहे हैं, तो इमेज रिप्रेजेंटेशन उसी को भी बता रहा होता है। इन शॉर्ट वे में अगर इमेज रिप्रेजेंटेशन की बात करी जाए, सो इमेज रिप्रेजेंटेशन का मेन काम यह है कि जो हमने इमेज कैप्चर करी है, है ना, उसको एक कंप्लीट सही तरीके के फॉर्मेट में रख देते हैं एंड उसी को कहेंगे रिप्रेजेंटेशन करना। क्लियर है बात, समझ रहे हो? Yes, one of the most common method is used for pixel based representation. बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है कि एक कॉमन मेथड है पिक्सल बेस्ड। इसमें क्या होगा कि हर एक पिक्सल हमें क्या बता रहा होगा भाई, उसकी वैल्यू बता रहा होगा कलर्स की, या तो ज़ीरो और वन, अगर ये ब्लैक एंड वाइट इमेज है तो ज़ीरो और वन बता रहा होगा, ठीक है, कलर है ना। अगर ज़ीरो है तो वहाँ पे मतलब ब्लैक कलर है, वन मतलब उसकी इंटेंसिटी मतलब कलर वहाँ पे वाइट है, ठीक है। एंड अगर आर जी बी की बात करें तो भैया ज़ीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव उसकी रेंज हो जाती है, कहीं पे नाइनटीन, कहीं पे सिक्सटीन, कहीं पे टू हंड्रेड, तो वो सब क्या बता रहा होता है पिक्सल्स, वो सब उसकी कलर की वैल्यू बता रहा होता है। सो ये आप लोगों ने पिक्सल बेस्ड रिप्रेजेंटेशन देखा ही होगा। हमने स्टार्टिंग के लेक्चर्स में true Engineer के उसी में हमने वाइट ब्लैक एंड वाइट समझा था। अब वो कुछ भी हो सकता है, रेड ग्रीन ब्लू भी हो सकता है, जिसमें ज़ीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव के कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल नाइनटीन ऐसे कुछ। तो ये सब पिक्सल्स हैं, ठीक है, तो ऐसे कुछ होता है। अगर ब्लैक एंड वाइट की बात करी जाए, है ना, मैं लिख देता हूँ ब्लैक एंड वाइट, तो ब्लैक एंड वाइट इमेज की बात करी जाए तो उसकी रेंज होती है ज़ीरो या तो फिर वन, ज़ीरो और वन के बीच में ही पिक्सल्स होंगे। और अगर आर जी बी या कलर्स की बात करी जाए तो उसकी रेंज होती है ज़ीरो से लेके टू फिफ्टी फाइव। क्लियर है बात? तो ये क्या है, पिक्सल्स की वैल्यूज़ हैं, ठीक है। और हर एक पिक्सल क्या बता रहा होता है कि वहाँ पे क्या चीज़ प्रेजेंट है। मान लो एक डॉग है या कैट है, तो वहाँ पे क्या होगा, उसका कलर देखा जाएगा कि यार ये ज़ीरो का मतलब है यहाँ पे कुछ एक ऐसा छोटा सा पिक्सल होगा जिसमें ब्लैक कलर दिखा रहा है। ऐसे ही कहीं नाइनटीन लगा है तो मतलब कहीं ना कहीं आर जी बी कलर आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से ये समझ में आते हैं with the help of pixels.
यहाँ पे लिखा भी गया है one of the most common method is through pixel based representation where each pixel in the image is assigned a value representing its colour and the intensity. Yes, वही चीज़ बता रहे थे, जो हर एक पिक्सल है वो क्या बता रहा है, उसका कलर का वैल्यू और उसकी इंटेंसिटी। ठीक है भाई। This is typically used using format such as JPEG which is called JPG, PNG और टीआईएफएफ। तो ये सारे आप डिफरेंट फॉर्मेट्स देख सकते हो। तो यहाँ से क्या समझ में आया कि इमेज रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या है कि जो भी अपनी इमेज है उसको हम क्या कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं, या फिर हाँ उसको कन्वर्ट कर रहे हैं एक सिंपल और सूटेबल फॉर्मेट के अंदर, वही कहलाएगा इमेज रिप्रेजेंटेशन। क्लियर है। Another method is vector based representation. अब इमेज रिप्रेजेंटेशन में भी एक तो पिक्सल बेस्ड थी, दूसरी क्या है, वेक्टर बेस्ड है। क्लियर है बात? हाँ, वेक्टर समझते हो, यस, शेप्स वगैरह के थ्रू, एंड इसकी जो क्वालिटी होती है थोड़ी ज़्यादा बेटर होती है वेक्टर बेस्ड इमेजेस की। Where vector based representation where images are describe using mathematical shapes and curve rather than the pixels. तो वेक्टर बेस्ड में क्या होगी, पिक्सल्स के ऊपर बात नहीं होगी, शेप्स और कर्व से होगी। आप लोगों ने शायद फोटोशॉप सीखा होगा तो थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया आपको होगा कि वेक्टर इमेज क्या होती है, है ना। And vector graphics are resolution independent and commonly use in the application like मैंने बताया था एडोबी इलस्ट्रेटर्स। तो वहाँ पे आप क्या कर रहे होते हो, वेक्टर इमेज खुद से क्रिएट कर रहे होते हो। एंड वहाँ पे जो वेक्टर इमेज, जो एक्चुअली में इमेज, अगर आप गूगल में सर्च करना किसी भी ऑब्जेक्ट की, लाइक एनिमल की कर लो, डॉग की कर लो, सो डॉग की आप एक नॉर्मल इमेज देखना और वहीं पे आप वेक्टर इमेज देखना, तो आपको बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। एंड वेक्टर इमेज में जो मेन बात होगी वो कभी भी फटेगा नहीं, है ना। आप उसको कितना भी एक्सटेंड कर लो, कितना भी साइज़ उसका बढ़ा लो, तो फटेगा नहीं। फॉर एग्जांपल आपके पास एक इमेज है जिसका साइज़ इतना है, बट हम क्या कर रहे हैं उसको और जूम कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, तो नॉर्मल इमेजेस जो पिक्सल्स वाली होंगी उसके पिक्सल फेड होने लगेंगे, बट वेक्टर इमेजेस की वो पिक्सल्स फेड नहीं होते। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है वेक्टर इमेजेस के अंदर। तो वेक्टर बेस्ड रिप्रेजेंटेशन भी फॉलो होता है। क्लियर है बात? तो where images can be scale up and down without losing the quality. ये जो मैं आपको बता रहा था कि आप इमेजेस को कितना भी एक्स मतलब जूम कर सकते हो, कितना भी बढ़ा सकते हो उसका साइज़, तो वहाँ पे जो मेन चीज़ है वो क्वालिटी नहीं गिरेगी। जबकि पिक्सल बेस में आपने देखा ही होगा कि अगर आप लोग कुछ भी बढ़ा देते हो उसको, है ना, तो क्या हो जाता है, जूम कर लेते हो ज़्यादा तो पिक्सल्स फट जाते हैं, फेड हो जाते हैं। क्लियर है बात? तो ये हो गया इमेज रिप्रेजेंटेशन के अंदर। अब इमेज रिप्रेजेंटेशन और इमेज डिस्क्रिप्शन का जो मेन एक्चुअल यूज़ है, फॉर एग्जांपल आप लोगों ने देखा होगा कि कहीं ट्रैफिक सिग्नल के अंदर आजकल क्या होते हैं, गाड़ी के नंबर प्लेट्स, मतलब समझ लो सिग्नल किसी ने तोड़ लिया तो उसका ट्रेस हो जाता है वो, एंड कई बार इस तरीके से चालान वगैरह भी कट जाता है। यस, तो वो कैसे हो रहा होता है, इमेज देखो रिप्रेजेंटेशन से नहीं, वो होता है इमेज डिस्क्रिप्शन से, एक डिटेलिंग मिलती है, ठीक है। मतलब देखो इमेज डिस्क्रिप्शन का मेन काम ये है कि जो भी चीज़ें निकाल रहा है वो, वो क्या निकाल रहा हो, इमेज की एकदम एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन, ठीक है, वो कहलाएगा अपना डिस्क्रिप्शन के अंदर। जैसे ऑब्जेक्ट का रिकॉग्नाइजेशन है ना, ऑब्जेक्ट है उसको रिकॉग्नाइज कर रहा है, ये सारी चीज़ें आ जाती है इमेज डिस्क्रिप्शन के अंदर। क्लियर है बात, समझ रहे हो। अब डेफिनेशन देखते हैं। When it come to describing the images, this can involve the objective and the subjective element. अगर हम यहाँ पे इमेज डिस्क्रिप्शन की बात करें तो ये दो तरीके की आप देखोगे यहाँ पे। ऑब्जेक्टिव एलिमेंट्स में क्या होगा, यहाँ पे इमेजेस की डिटेल्स बताई जाएगी, जस्ट लाइक डायमेंशंस वगैरह, dimensions, resolutions and colour depth of the image as well as any meta data associated with it, ठीक है, लाइक डेट टाइम लोकेशंस। तो ये सब क्या बताया जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। बट सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन के अंदर, बट सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन की बात करी जाए तो उसमें जो बात होगी वो उसमें हो सकती है कि भाई एक्चुअली में एक्स्ट्रा चीज़ें दिखाएगा, टोन बता देगा, है ना, क्या क्या स्टाइलिंग हुई है, वो सारी चीज़ें एक्स्ट्रा यहाँ पे बता देगा सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन में। ऑब्जेक्टिव समझ गए, जिसके अंदर डायमेंशंस, रिजोल्यूशंस, ये सारी चीज़ें बात होंगी। सब्जेक्टिव में क्या है, subjective descriptions on the other hand involve interpreting the content of the image. This could identify the objects, वही जो बात की गई थी कि मेन जो काम है ऑब्जेक्ट रिकॉग्नाइजेशन का है, जस्ट लाइक कि मेरे को नंबर प्लेट इस कार की फाइंड करनी है तो वो कैसे होगी, वो इमेज डिस्क्रिप्शन बताएगा एंड वो सब्जेक्टिव डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको देखने को ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। Identifying the objects, peoples और scenes within the images as well as describing the mood, tone और artistic style conveyed by the images. तो इस तरीके से आप यहाँ पे इसको बता सकते हो। क्लियर है बात? यस। इन शॉर्ट वे में अगर मैं आपको दो लाइन में बता दूँ कि भाई इमेज रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, इमेज रिप्रेजेंटेशन कुछ नहीं है, मतलब जस्ट आपने इमेज देख रखी होंगी दो तरीके की, एक pixel based and vector based, but वो तो हो गई इमेज इन दोनों के ऊपर है। बट जो मेन काम है इमेज रिप्रेजेंटेशन के अंदर क्या हो रहा होता है कि हम इमेज को एक सुटेबल फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, ठीक है। और जबकि अपनी इमेज डिस्क्रिप्शन की बात करी जाए तो वहाँ से क्या निकाला जाता है, एक मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन निकाली जाती है, लाइक this. एक इमेज है, उसमें से मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन मेरे को कार के नंबर प्लेट से बात करनी है, नंबर प्लेट देखना है मेरे को, तो सिर्फ मेरे पास मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन क्या होगी, इसकी नंबर प्लेट होगी। क्लियर है बात? इससे अब मेरे को फिर देखना पड़ेगा कि सिग्नल ब्रेक किया है इस कार ने या नहीं किया, किया है तो भैया चालान भेजो, तो वो वाला सिनेरियो बैठ जाता है। तो मेरे ख्याल से मैंने आपको एक शॉर्ट वे में इमेज रिप्रेजेंटेशन एंड डिस्क्रिप्शन के ऊपर अच्छा खासा नॉलेज दे दिया। वेक्टर इमेजेस और पिक्सल बेस्ड इमेजेस, इनका रिप्रेजेंटेशन कैसे हो रहा होता है वो भी समझा दिया। सो आज के लिए इतने रखते हैं एंड मैं होप कर रहा हूँ कि समझ में सभी को आ गया।